सभी को नमस्कार। पहला हमारा प्रश्न है, लेखक को परिमल के दिनों की स्मृति क्यों आती थी? लेखक ने बताया है कि परिमल में काम करने वाले सभी लोग एक दूसरे को बहुत अच्छी प्रकार समझते व जानते थे। वहाँ का वातावरण पूर्णतः पारिवारिक था। वहाँ फादर बुल्के भी आते रहते थे। वे उस परिवार के बड़े सदस्य थे तथा सभी गतिविधियों में भाग लिया करते थे। वहाँ साहित्यिक विधाओं पर खूब चर्चा होती थी। फादर बुल्के वहाँ खुले दिल से अपनी राय देते थे। लेखक को तो सदैव बड़े भाई की भूमिका में दिखाई देते थे। यही कारण है कि लेखक को परिमल की याद आती है। दूसरा प्रश्न है, फादर बुल्के ने भारत में आकर किस प्रकार की और कहाँ-कहाँ से शिक्षा ग्रहण की थी? उत्तर इस प्रकार से है, फादर बुल्के बेल्जियम के रैम्स चैपल स्थान के रहने वाले थे। इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष की पढ़ाई में ही उन्होंने संन्यास ले लिया था और पादरी बनकर भारत आ गए थे। सर्वप्रथम उन्होंने जीसेट संघ में रहकर दो वर्ष तक पादरियों के धर्माचार की शिक्षा ग्रहण की। इसके पश्चात नौ दस साल तक दार्जिलिंग में पढ़ते रहे। उन्होंने कलकत्ता में रहकर बीए की परीक्षा पास की। तत्पश्चात इलाहाबाद से एमए Hindi की परीक्षा पास की। प्रयाग विश्वविद्यालय में डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा Hindi के विभाग अध्यक्ष थे। वहीं पर फादर बुल्के ने रामकथा, उत्पत्ति और विकास इस विषय पर शोध कार्य किया और पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। अतः स्पष्ट है कि भारत में रहते हुए फादर बुल्के निरंतर अध्ययन अध्ययनशील रहे। तीसरा हमारा प्रश्न है, फादर कामिल बुल्के की झुंझलाहट और दुख का कारण क्या था? उत्तर इस प्रकार से लिखना चाहेंगे कि फादर कामिल बुल्के की झुंझलाहट और दुख का कारण Hindi को राष्ट्रभाषा के रूप में देखना था। वे हर मंच से इसकी तकलीफ बयान करते और उसके लिए अकाट्य तर्क देते। Hindi वालों द्वारा Hindi की अपेक्षा ही उन्हें बहुत अधिक दुख पहुंचाती थी। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आता है, फादर की उपस्थिति देवदार की छाया जैसी क्यों लगती थी? फादर परिमल की गोष्ठियों में सबसे बड़े माने जाते थे। वे सबके साथ पारिवारिक संबंध तथा मेलजोल बनाकर रखते थे। इससे भी अधिक महत्वपूर्ण बात यह थी कि वे सबके घरों में होने वाले विभिन्न उत्सवों के अवसर पर उपस्थित रहते थे। सबको ऐसे शुभ अवसर पर आशीर्वाद देकर कृतार्थ करते थे। हर व्यक्ति के प्रति उनके हृदय में स्नेह था। वात्सल्य का भाव तो उनकी नीली आंखों में सदैव तैरता रहता था, इसलिए सबको उनकी उपस्थिति देवदार वृक्ष के समान अनुभव होती थी।
प्रश्न है, फादर बुल्के भारतीय संस्कृति के एक अभिन्न अंग हैं, किस आधार पर ऐसा कहा गया है? लेखक ने फादर बुल्के को भारतीय संस्कृति का अभिन्न अंग स्वीकार किया है। फादर बुल्के बेल्जियम के रहने वाले थे। उन्होंने संन्यासी बनकर भारत में रहने का निर्णय किया था। भारत आकर उन्होंने भारतीय संस्कृति को गहराई से समझा। ईसाई धर्म से संबंधित होते हुए भी उन्होंने Hindi भाषा को सीखा और पढ़ा। इतना ही नहीं, उन्होंने रामायण विषय को लेकर शोध प्रबंध किया। शोध प्रबंध किया यानी उस पर रिसर्च की। इससे उनके भारतीय संस्कृति के प्रति लगाव का पता लगता है। प्रश्न है कि पाठ में आए उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए जिनसे फादर बुल्के के Hindi प्रेम का प्रकट होता है। उत्तर इस प्रकार से है, फादर बुल्के बेल्जियम के रहने वाले थे और वह संन्यासी के रूप में भारत आए थे। फादर ने मातरलिंक द्वारा रचित सुप्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड का नील पंछी के नाम से Hindi अनुवाद किया था। उन्होंने अंग्रेजी Hindi कोश का निर्माण भी किया। उनका शोध प्रबंध Hindi में था, जिसके कुछ अध्याय परिमल में पढ़े गए थे। उन्होंने धार्मिक ग्रंथ बाइबिल का अनुवाद Hindi में किया। वे सदा Hindi भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिलाने की चिंता में लगे रहते थे। इसके लिए उन्होंने अनेक प्रयास किए और अकाट्य तर्क भी दिए। उन्होंने उन Hindi भाषी लोगों पर झुंझलाहट प्रकट की जो Hindi जानते हुए Hindi का प्रयोग नहीं करते थे। इन सब का बातों को हम देख करके कह सकते हैं कि फादर कामिल बुल्के को Hindi के प्रति प्रेम था। हमारा प्रश्न आता है कि फादर बुल्के ने संन्यासी की परंपरागत छवि से अलग एक नई छवि प्रस्तुत की है, कैसे? परंपरागत संन्यासी समाज से नाता तोड़ लेते हैं। वे किसी के सुख दुख में सम्मिलित नहीं होते हैं और अपनी भक्ति में लीन रहते हैं। किंतु फादर की छवि इनसे बिल्कुल अलग थी। वे सदा समाज में रहते थे। एक बार जिससे रिश्ता बना लेते थे उसका निर्वहन करते थे। उन्होंने भारत में रहते हुए भी अपने परिवार वालों की चिंता रहती थी और वे पत्र लिखते रहते थे। यहाँ के जान पहचान के लोगों के सुख दुख में सम्मिलित होते थे। जब वे दिल्ली आते तो लेखक से अवश्य मिलते थे। इसके लिए उन्हें कितने भी कष्ट क्यों ना उठाने पड़े हों। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वह परंपरागत संन्यासी से अलग एक छवि प्रस्तुत करते हैं। Thank you for watching.